हेलो दोस्तों, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है हमारे youtube channel में। तो आजकल हर किसी को चटपटा खाने का मन करता है, सर्दियों के मौसम है, छटपट भूख लग जाती है और कुछ टेस्टी चटपटे खाने का मन करता है। तो जब भी आपका टेस्टी चटपटा खाने का मन करे तो आप फटाफट से बनाइए और चटनी और चाय के साथ एंजॉय करिए। तो जब भी सर्दियाँ आती हैं तो हम हमारे घर में ये रेसिपी ज़रूर बनती है। तो आज हम अपनी ही रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो देखिए, देखने में कितनी यमी है, खाने में भी बहुत टेस्टी। आप इसे चाय के साथ, चटनी के साथ खा सकते हैं। और चलिए ये वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और हमारे youtube channel को subscribe कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने एक मिक्सी जार ले ली है, उसमें हम एक कप हरे मटर डालेंगे और मटर के बाद इसमें दो लहसुन की कलियाँ, अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। तीखा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए धनिए के पत्ते डालेंगे। मटर बहुत अच्छी मिल रही है तो आप ज़रूर बनाइए, क्योंकि मौसम के हिसाब से जिसका सीज़न आता है चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं। धनिया के पत्ते डाल देंगे कट के और नमक डाल के इसको ग्राइंड कर लिए हैं। बहुत बारीक पेस्ट नहीं बनाएँगे, पानी नहीं डालें, ऐसे ही थोड़ा दरबर दाना ही रहे, इसीलिए हमने इसे ग्राइंड किया मोटे मोटे। देखिए ग्राइंड कर लिए हैं, अब इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे उबले हुए आलू। आलू को पहले हम उबाल के मैश करके रख लिए थे। दो से तीन आलू ले लिए हैं, जितना मटर था उसी हिसाब से डाले हैं। तो आलू को भी अच्छी तरह से मटर में मिला लेंगे। आप यहाँ पर चाहें तो दो चम्मच बेसन भी डाल सकते हैं, लेकिन बेसन हम नहीं डालें, हम यहाँ पर डालेंगे जो चने की सत्तू होती है उनको डालेंगे। चने पहले भून के उसे पीसी जाती है, तो चने के सत्तू है, क्योंकि कई बार बेसन कच्चे होते हैं, अंदर तक नहीं पकती है, तो बेसन थोड़े कच्चे रह जाते हैं। अगर आपने बेसन डालनी है तो बेसन को पहले थोड़ी सी कढ़ाई में अच्छी तरह से भून लीजिए, उसके बाद डालिए। तो नहीं तो आपके पास अगर सत्तू है तो डालिए। तो देखिए हम यहाँ पर बेसन है दो चम्मच चने के सत्तू डालेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप बेसन भून के डालिए। तो देखिए सत्तू को भी अच्छी तरह से मिला लेंगे। नमक मिर्च सब कुछ पहले से पड़ा था, आप एक बार चेक कर लीजिए, कम हो नमक तो थोड़ा और नमक मिर्च डाल सकते हैं। तो अच्छी तरह से इनको मिला लेंगे। पानी नहीं डाले थे इसलिए ज़्यादा गीला नहीं था, इसमें हमें ज़्यादा बेसन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी, सिर्फ दो चम्मच ही डाले हैं और इनको अच्छी तरह से मिला लिए हैं। अब यहाँ पर आप अपनी मनपसंद की शेप दे सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो वैसे दीजिए या जो आपको अच्छा लगता है। हाथ में थोड़ी सी तेल लगा लेंगे और जैसे टिक्कियाँ बनाते हैं वैसे हमने टिक्कियाँ ही बनानी है इसकी। हाथों से अच्छे से दबाते हुए इसकी टिक्की बना लेंगे। आप अपनी मनपसंद की शेप दे सकते हैं, जैसे आपको बॉल बनानी है या टिक्कियाँ बनानी जैसे आप कोई इजी लगे वैसे बनाइए। तो देखिए हमने सारे ऐसी टिक्कियाँ बना लेंगे, बहुत बड़ा भी नहीं बनाएँगे, बहुत छोटा भी नहीं बनाएँगे, पतले पतले बनाएँगे, बहुत मोटा भी नहीं बनाए, अच्छी तरह से हाथों से पेड़े लेके गोल करके इसे बना लेंगे। तो देखिए सारे ऐसे बना के रेडी कर लिए हैं। आधा कप मटर और दो आलू से हमने इतने सारे नौ टिक्कियाँ बनी हैं। तो इसे रेडी कर लिए। आप चाहे तो इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं बना के, जब आपका दिल करे तब इसे फ्राई करके, सेलो फ्राई करके खा सकते हैं। तो देखिए हमने एक फ्राई में दो चम्मच तेल डाल दिए, उसमें सारी टिक्कियाँ डाल देंगे जितनी आएगी। और गैस का फ्लेम मीडियम करके इनको अच्छी तरह सेकेंगे, क्योंकि मटर तो कच्चे हैं, लोग खाते ही हैं। आलू उबली हुई है, बेसन जो था वो चने के सत्तू भुने हुए पहले से थे, तो इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो दो मिनट के बाद हम इसे उलट लिए हैं और ऐसे ही दोनों तरफ से उलट पलट के अच्छी तरह से सेक लेंगे। देखिए दोनों तरफ से अच्छी तरह से उलट पलट के सेक लिए हैं, दोनों तरफ से काफ़ी कलर चेंज हो गई है और बहुत क्रिस्पी बनी थी। देखिए अब बिल्कुल तैयार है, ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। इसे फ्राई नहीं करना है, इसे बस सेलो फ्राई किए हैं। बस दो चम्मच तेल डाले थे, ज़्यादा तेल भी नहीं डाले थे। बहुत से लोग होते हैं बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं पसंद करते हैं, तो आप इस तरह से खाइए। बहुत ही जो मटर की टिक्की है बहुत ही अलग थी, आम टिक्की से तो बहुत ही टेस्टी थी और बहुत टूट भी रही थी बहुत जल्दी। मटर थे तो मटर की टिक्कियाँ जो थी बहुत सॉफ्ट थी, नरम, बड़ा ध्यान से उलटना पलटना पड़ रहा था। वो आम टिक्कियों की तरह नहीं थी, इसमें हमने कुछ और डाले भी नहीं थे ना, तो टेस्ट तो बहुत था। तो देखिए अच्छी तरह से उलट पलट के सेक लिए हैं, तीन से चार मिनट लगे थे और तेल हम सिर्फ दो ही चम्मच डाले थे और सारी टिक्कियाँ सेक गई हैं। बाकी जो बचे थे हमने फ्रिज में रख दिए थे, उसको हम बाद में फ्राई करेंगे। ये चलिए अब निकाल लेते हैं। तो हमने सारी टिक्कियाँ निकाल के एक प्लेट में सर्व कर दिए हैं। यहाँ पर हमने घर की बनाई हुई इमली थी और धनिया की चटनी है, लाल हरी चटनी के साथ आप खाइए, सॉस के साथ खाइए। ये चाय के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिए। तो हमने यहाँ पर सारी सर्व कर दिए हैं। मटर का सीज़न आया है तो आप एक बार ज़रूर मटर की टिक्कियाँ ज़रूर बनाइए। आलू की टिक्कियाँ तो कई तरह से बना के खाते हैं, मार्केट में भी लोग खाते हैं, लेकिन घर में बनाइए, अच्छी तरह से बनाइए, घर में साफ़ सुथरी चीज़ों से बनाइए। बहुत ही यम्मी है, बहुत ही टेस्टी है, एक बार बना के खा के देखिए। और जो हम अपने आप बनाते हैं हमें पता लगता है हम क्या चीज़ यूज़ करते हैं। जो घर की चीज़ें बनती हैं उसे दो की जगह चार खा लेते हैं, तीन खा लेते हैं, तो पता होता है कि ये नुकसान नहीं है, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो इसका हमने कोई नाम नहीं दिया है, लेकिन ये हैं हेल्दी टेस्टी टिक्कियाँ हरे भरे। तो आप भी एक बार ज़रूर हमारे तरीके से बना के खाइए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे youtube channel को subscribe कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अभी हम आपको तोड़ के दिखा देते हैं, देखिए कितना नरम है टिक्कियाँ ये, एकदम हाथ में पकड़ते ही टूटने लगी थी मटर की टिक्कियाँ। तो जब भी मटर की सीज़न आता है हमारे घर में मट-, मटर की टिक्की बनती है, मटर की पूड़ियाँ बनती है, मटर की दालें बनती है। तो सब लोग अलग अलग तरीके से बनाते हैं, सबका अपना अपना तरीका होता है बनाने का। तो आप भी बनाइए अपने तरीके से, कैसे आप लोग बनाते हैं हमें भी बताइएगा। और हमारे यहाँ तो ऐसी इस तरह से ही बनती है। तो हम अपने घर की वीडियो आपके साथ शेयर करें हैं तो प्लीज़ आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए।